नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त सुनील और आप देख रहे हैं EaseMyCarSearch. और आज मैं बात करने वाला हूं Upcoming SUV या सब कॉम्पैक्ट एसयूवी जो इंडिया में 2017 के एंड तक यानी कि दिवाली और Christmas तक इंडिया में लॉन्च हो जाएंगे। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं इसकी कीमत की। तो मैं यहाँ पे बात करने वाला हूँ सिर्फ 10 से 12 लाख टॉप एंड वेरिएंट में आने वाली कार्स के बारे में, यानी कि जिन कारों की टॉप एंड वेरिएंट की कीमत 10 लाख या 12 लाख तक होगी उन्हीं कारों के बारे में मैं बात करने वाला हूँ। तो सबसे पहली जो कार है वो है मारुति सुजुकी की एस क्रॉस का फेसलिफ्ट, जो दिवाली तक आने की पूरी संभावना है। एस क्रॉस जो है वो मारुति सुजुकी की एक एसयूवी है, लेकिन वो इतनी ज़्यादा पॉपुलर नहीं हुई है क्योंकि उसका लुक्स एसयूवी इंस्पायर्ड नहीं लगता है, थोड़ा सा let down करता है अपने लुक्स में। और इसी को ध्यान में रखते हुए मारुति सुजुकी ने डिसाइड किया है कि वो एस क्रॉस का जो फ्रंट डिजाइन है उसको चेंज करेगा, उसको एसयूवी स्टाइलिश बनाएगा और इसके साथ ही इसके इंटीरियर में आपको टच स्क्रीन एंटरटेनमेंट सिस्टम का ऑप्शन भी दिया जाएगा और भी सारे इन्हेंस इंटीरियर्स के साथ। इसका जो इंजन होगा वो होगा 1.6 लीटर का पेट्रोल इंजन और 1.3 लीटर का डीजल इंजन। इसका पेट्रोल इंजन देगा आपको 89 bhp का पावर और 200 Nm का टॉर्क, और इसका डीजल इंजन जो 1.3 लीटर का होगा वो देगा 119 PS का पावर और 320 Nm का पीक टॉर्क। और एस क्रॉस आने वाली है सिर्फ और सिर्फ मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ, इसके AMT या ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन आने की फिलहाल कोई संभावना नहीं है। मारुति सुजुकी की ही अगली कार है मारुति सुजुकी की विटारा ब्रीजा का पेट्रोल और AMT, जो दिवाली या Christmas तक आने की पूरी संभावना है। पेट्रोल वेरिएंट तो दिवाली तक पूरी तरीके से आने की संभावना है। इसमें आपको मिलने वाला है आ, सेम फीचर्स जो अभी विटारा ब्रेजा के डीजल वेरिएंट में आपको मिलता है। उसके साथ इसमें सिर्फ पेट्रोल इंजन को ऐड किया जाएगा और इसका पेट्रोल इंजन होगा 1 लीटर का बूस्टर जेट इंजन जो बलेनो आरएस में आता है, या फिर 1.3 लीटर का पेट्रोल इंजन जो सियाज में आता है। इन दोनों में से कोई भी एक इंजन ब्रेजा के पेट्रोल पेट्रोल में ऐड कर दिया जाएगा और ये कार दिवाली तक लॉन्च कर दी जाएगी। इसकी प्राइस 6.5 लाख से लेके 9.5 या 10 लाख तक होने की संभावना है। इसी के साथ जो तीसरी कार है वो भी मारुति सुजुकी की ही है, जो है जिमनी, जिसके आने की संभावना इतनी प्रबल तो नहीं है, इतनी ज़्यादा तो नहीं है दिवाली तक, लेकिन फिर भी ये आशा की जा रही है कि शायद मारुति सरप्राइज के रूप में जिमनी को इंडिया में लॉन्च कर दे दिवाली के आसपास। तो जिमनी एक फोर व्हील ड्राइव कार होगी जो ऑफ रोडिंग के लिए ज़्यादा उपयुक्त होगी और इसको इंडिया में लॉन्च होने की संभावना लग रही है, लेकिन मेरे हिसाब से फ़िलहाल तो नहीं दिख रही है 2018 से पहले। फिर भी कई सोर्सेज से पता चल रहा है कि ये शायद दिवाली में एक सरप्राइज के तौर पे लॉन्च कर दी जाए। अगली जो कार है वो सब कॉम्पैक्ट एसयूवी की ही कार है जो आती है टाटा मोटर्स की तरफ से, आज जिसका नाम है टाटा नेक्सॉन। जी हाँ, ये कार काफ़ी एक्साइटमेंट पैदा कर चुकी है मार्केट में। टाटा ने इसके सारे डिटेल्स को रिवील कर दिया है। अगर आप जानना चाहते हैं इसके फीचर्स और इसके डिटेल्स के बारे में तो डिस्क्रिप्शन में आपको इसका लिंक, एक वीडियो का लिंक मेरे चैनल पे है, उसको आप देख लीजिए, आपको सारे डिटेल्स पता चल जाएंगे। टाटा नेक्सॉन काफ़ी ही फीचर रिच कार है और इसमें कई सारे ऐसे फीचर्स दिए गए हैं जो इस सेगमेंट की किसी भी कार में आपको देखने को नहीं मिलते हैं। तो इसकी कीमत होने वाली है 6.25 या 6.5 से लेके 9.5 या 10 लाख तक टॉप एंड वेरिएंट के लिए। तो ये भी एक काफ़ी promising sub compact SUV car होने वाली है। अगली कार जो है वो आती है फोर्ड की इको स्पोर्ट का फेसलिफ्ट वेरिएंट। जी हाँ, फोर्ड इको स्पोर्ट को भी फेसलिफ्ट वेरिएंट लाने की पूरी संभावना है दिवाली तक, क्योंकि नेक्सॉन और विटारा ब्रेजा के फेसलिफ्ट आने के बाद ये काफ़ी आउटडेटेड हो सकती है, इसीलिए फोर्ड भी इको स्पोर्ट का फेसलिफ्ट वेरिएंट लाएगा। इसके फ्रंट डिजाइन को थोड़ा सा चेंज करेगा। इसके इंटीरियर में आपको अब मिल जाएगा touch screen infotainment system with Android Auto और एप्पल कारप्ले के साथ, और इसका जो स्टीयरिंग व्हील है उसको भी थोड़ा सा नए तरीके से डिजाइन करा जाएगा। ये सेम इंजन ऑप्शन के साथ ही फेसलिफ्ट के साथ भी आएगी। इसमें 1 लीटर का इको बूस्ट इंजन होगा, 1.5 लीटर का पेट्रोल और डीजल इंजन होगा। तो सेम इंजन ऑप्शन के साथ इको स्पोर्ट की फेसलिफ्ट आएगी, सिर्फ एक्सटीरियर और इंटीरियर में कुछ फीचर्स ऐड कर दिए जाएंगे। अगली जो कार है वो है होंडा की वेजल। होंडा की वेजल के आने की संभावना थोड़ी सी कम है दिवाली तक, लेकिन फिर भी कई सोर्सेज से पता चल रहा है कि होंडा शायद ऐसी प्लानिंग कर रही है कि वो सरप्राइज के तौर पे दिवाली या क्रिसमस में होंडा वेजल को इंडिया में लॉन्च कर दे। होंडा वेजल का जो इंजन होगा वो होगा 1.5 लीटर का पेट्रोल इंजन। ये 4 सिलेंडर इंजन होगा और, और ये आपको देगा 116 bhp का पावर और 146 एनएम का पीक टॉर्क। इसका डीजल इंजन भी 1.5 लीटर का होगा जो देगा 98 bhp का पावर और 200 एनएम का पीक टॉर्क। और होंडा वेजल की कीमत होने वाली है 10 लाख के आसपास टॉप एंड वेरिएंट में। ये तो रही अपकमिंग एसयूवी और कॉम्पैक्ट एसयूवी कार्स जो दिवाली 2017 या क्रिसमस 2017 तक लॉन्च होने की संभावना है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और इस चैनल पे अगर आप नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो मैं सुनील इस चैनल पे ऐसे ही कार रिव्यूज, कार न्यूज और कार टेक्नोलॉजी के वीडियोज लेके आता रहता हूँ। और अगर आपके मन में कोई सवाल हो, कोई सुझाव हो या कोई डाउट हो आपको किसी भी कार के बारे में, तो आप हमारे चैनल के किसी भी वीडियो पे जाके अपने कमेंट, अपने क्वेश्चन को पोस्ट कर दीजिए। मैं आपके हर सवाल का जवाब देने की पूरी कोशिश करता हूं। मैं मिलता हूं आपको ऐसे ही किसी और वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।